तो जब भी हम बात करते हैं Highlighters की तो इंडियन मार्केट में नंबर ऑफ चॉइसेस अवेलेबल हैं जो आपको देखने को मिल जाएंगी। अब सवाल उठता है कि किस टाइप का Highlighter किस यूज़ के लिए होता है एंड आपको उनमें से कौन सा प्रेफर करना चाहिए। तो मेरा नाम है Arpit, आप देख रहे हैं Student Yard, जब हम आपके लिए लेके आते हैं India best stationery content. And आज हम आपके लिए लेके आ गए हैं एक मेगा Highlighter कंपैरिजन रिव्यू, जिसमें हम आपको बताने वाले हैं कि Different Types of Highlighters क्या-क्या होते हैं एंड उनकी स्पेसिफिक यूजेस किस सिनेरियो में आपको कैसे करने चाहिए। तो इस वीडियो के बाद आपको Highlighters चुनने में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी एंड आप एक बेस्ट Highlighter चुन भी पाएंगे एंड अपने फ्रेंड्स को रिकमेंड भी कर पाएंगे। तो इस वीडियो को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। पहली कैटेगरी में हम देखने वाले हैं Different Types of Highlighters के बारे में कि Highlighter किस किस टाइप के होते हैं, एंड सेकंड पार्ट में हम देखने वाले हैं कि Highlighters की जो Nib होती है, जो टिप होती है, वो कितने टाइप के पैटर्न में अवेलेबल होती है एंड किस Nib को आपको कहाँ पे यूज़ करना एडवांटेजियस रहेगा। अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इनकी जो निब्स होती है, जो इनकी टिप्स होती है, वो कितने टाइप की होती है। तो यहाँ पे जनरली हमें चार कैटेगरी ऑफ निब्स देखने को मिलते हैं। सबसे पहला होता है सबसे कॉमन चीजल टिप, नेक्स्ट होता है बुलेट टिप, उसके बाद आता है विंडो टिप एंड लास्ट में आता है Dual Tip. अब सवाल उठता है कि इनके एडवांटेजेस क्या-क्या होते हैं। जो चीजल टिप होता है वो इस टाइप से आपको देखने को मिल जाता है, इस टाइप का उसमें कट होता है एंड जब इससे आप हाईलाइट करते हैं ना तो आपको एक बिल्कुल रेक्टेंगुलर स्ट्रोक देखने को मिलता है। ये मोस्ट कॉमन टिप है जो आपको Highlighters में देखने को मिलता है। सेकंड टिप जो होता है गाइस वो होता है बुलेट या फिर राउंड टिप। अगेन यहाँ पे आपको काफ़ी सारे Highlighters में ये बैक एंड में देखने को मिल जाता है। इसका फ़ायदा ये होता है कि अगर आपको उससे अंडरलाइन करना है ना तो आपको एक यूनिफॉर्म सी गोल लाइन देखने को मिल जाती है। अगले जो टिप है वो काफ़ी यूनिक होते हैं एंड मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। First one is window tip. यहाँ पे यूनिबॉल में जनरली हमको विंडो टिप Highlighters देखने को मिल जाते हैं। इनका सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि जब भी आप इनसे हाईलाइट करते हैं ना तो आपको इसकी विंडो के थ्रू आगे का दिख रहा होता है कि ओके आपको कहाँ तक हाईलाइट करना है। तो इनका सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि आप बहुत प्रिसीजन से हाईलाइट कर पाते हैं। टिप तो इनमें भी चीजल होता है बट वो चीजल टिप में जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं एक विंडो होता है ट्रांसपेरेंट जिसके थ्रू आप देख पाते हैं। तो ये बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाता है आगे देख पाना। लास्ट जो Highlighters होता है वो ढूंढने में काफ़ी रेयर होता है, वो होते हैं Dual Tip Highlighters. इवन यहाँ पे मेरे पास भी एक ही पैक मौजूद है जो कि है कोकोयो की तरफ से आने वाला मार्क प्लस। यहाँ पे इनका सबसे बड़ा एडवांटेज है कि यहाँ पे ना एक ही Highlighter के अंदर आपको दो कलर देखने को मिल जाते हैं, मतलब Dual Tip होता है। इसका आप टिप भी देखिए कितना ज़्यादा यूनिक है यार, ये अपने आप में एक बहुत ही अच्छा Highlighter है। सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि आपको एक ही Highlighter कैरी करना है एंड आप अलग अलग सेंटेंसेस है इसको घुमा घुमा के मार्क कर पाएंगे। तो अगेन ये काफ़ी यूनिक मुझे लगता है एंड आपके काम को ना ये काफ़ी ज़्यादा ईजी कर देता है। तो गाइस ये तो हमने बात की about Different Type of nibs of Highlighters. अब हम बात कर लेते हैं वो क्या कैटेगरीज हैं जहाँ पे हमको ये निब्स देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारे पास काफ़ी सारे Highlighters मौजूद हैं। सबसे पहले हमारे पास होते हैं Pastel Highlighters, then we have Fluorescent Highlighters, उसके बाद हमारे पास होते हैं कुछ ग्लिटर Highlighters, उसके बाद आते हैं कुछ Gel बेस्ड Highlighters, देन हमारे पास होते हैं Erasable Highlighters. अब एक एक करके इनको डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Pastel Highlighters की। अब यहाँ हमारे पास आ चुके हैं कुछ Pastel Highlighters. ये मेरे फेवरेट हैं। इसका रीज़न ये होता है जब भी आप इनसे कुछ हाईलाइट करते हैं ना तो वो बहुत ही ज़्यादा उठाव देता है। ये कलर्स होते हैं बहुत ही लाइट होते हैं, बहुत ही माइल्ड होते हैं, तो इनके पीछे का जो टेक्स्ट होता है वो काफ़ी उभर के आता है। एंड सबसे अच्छी बात है कि टेक्स्ट को कवर नहीं करते, ये उसको उठाव देने में मदद करते हैं। तो पर्सनली मेरे फेवरेट होते हैं Pastel Highlighters. ये आपको काफ़ी सारी कंपनीज के तौर से मिल जाते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास अवेलेबल है from Zebra, Faber Castell, Uniball and यहाँ पे आप देख सकते हैं कोकुयो की तरफ से आने वाला एक स्पेशल Highlighter. ये डुअल टिप Highlighter होता है। अब इन Pastel Highlighters का एक जनरल कॉन ये होता है कि थोड़े से ज़्यादा कॉस्टली होते हैं, आपको अराउंड 700-800 रुपीज़ पर सेट पे खर्चा करना पड़ता है। बट यहाँ पे मेरे पास एक सस्ता ऑप्शन अवेलेबल है फ्रॉम हॉजर, ये आपको अंडर 125 रुपीज़ देखने को मिल जाता है। तो लॉन्ग टर्म रिव्यू भी हम इसका लेके आने वाले हैं, इनके लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट कैटेगरी की, जो होती है Fluorescent Highlighters की कैटेगरी। अब ये जो Highlighters होते हैं ना, इनका सबसे बड़ा प्रो ये है कि ये मोस्ट कॉमनली अवेलेबल Highlighters हैं, ये आपको मैक्सिमम शॉप्स पे देखने को मिल जाते हैं। एंड अगर मैं इनको कंपेयर करूँ Pastel Highlighters से ना, तो काफ़ी लोगों को Pastel Highlighter का लुक थोड़ा सा डल लगता है एंड एक्चुअली वो होता भी है, वो जाना ही जाते हैं उनके सॉफ्टनेस के लिए। वहीं पे अगर आपको ऐसे Highlighter चाहिए जो आपको एकदम से अटेंशन ग्रैब करें, जो एकदम आई कैची हो, जिनको आप मिस आउट ही ना कर पाएँ, then guys fluorescent highlighters are a way to go. इनसे आप कुछ भी हाईलाइट करते हैं वो एकदम आई कैची होता है एंड आपकी आंखों को वो हिट बहुत शार्पली करता है। तो Fluorescent Highlighters का सबसे बड़ा एडवांटेज है इनकी आई कैचीनेस। तो आप इनसे कुछ भी हाईलाइट करेंगे वो आपको डेफिनेटली बहुत शाइनी तरीके से दिखने वाला है। बात करूं अगर इनकी कॉस्टिंग की, तो यहाँ पे आपको काफ़ी सस्ते ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। जैसे यहाँ पे आपको फेबर कासल, लग्जर, सेलो की तरफ से आने वाले ये Highlighters के पैक अराउंड हंड्रेड रुपीज़ के देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पे आपको ये फाइव Highlighters देखने को मिलते हैं। तो काफ़ी सस्ते में आपको ये मिल जाते हैं। कुछ कॉस्टली भी होते हैं, जैसे हमारे पास यहाँ पे शार्पी का है, तो डेफिनेटली जो ब्रांड होते हैं उस पर भी प्राइस काफ़ी डिपेंड करता है, काफ़ी सारे फैक्टर्स पर प्राइस डिपेंड करता है। बट यहाँ पे आपको ना जनरली अगर सस्ते Highlighters चाहिए तो पेस्टल में मिलना थोड़े से मुश्किल है। वहीं पे आपको Fluorescent Highlighters under hundred rupees भी देखने को मिल जाते हैं। इनका जो दूसरा कॉन मुझे लगता है वही इसका एडवांटेज भी था कि आंखों को बहुत शार्पली हिट करते हैं। तो अगर आपको ज़्यादा शार्प देखने की आदत नहीं, जब आप इनसे बहुत ज़्यादा हाईलाइट करते हैं ना तो कई बार वो फ्रस्ट्रेटिंग भी लगने लगता है, तो वहाँ पे Pastel Highlighters थोड़ा सा सुकून देते हैं। तो again it depends on you कि आपको वो आई कैचीनेस चाहिए या फिर नहीं। इनमें एक कॉर्नर मुझे देखने को मिलता है जो होता है इंक ब्लीड का। अगर आप इनसे हाईलाइट करते हैं तो काफ़ी बार पीछे वाले पेज पे अगर वो अच्छे जीएसएम का नहीं है तो आपको इंक देखने को मिल जाती है, जिससे आप उसके अदर साइड को यूज़ नहीं कर पाते हैं। आप मुझे अगर बोलेंगे तो मैं इन पर एक डिटेल रिव्यू बना दूंगा कि Fluorescent Highlighters में कम ब्लीड करने वाले Highlighters कौन से हैं। तो उसके लिए मेक श्योर करें आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे जब भी वो वीडियो आए आप उसको देख पाएँ। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट कैटेगरी ऑफ Highlighters की, जो होते हैं Gel Highlighters. तो जैसा इनका नाम है Gel बेस्ड Highlighters, इनके अंदर यूज़ होते हैं Gel बेस्ड कॉन्टेंट। उसका सबसे बड़ा एडवांटेज होता है कि अगर आप मान लीजिए आपके पास इंकजेट प्रिंटर है, आप उससे काफ़ी सारे प्रिंट आउट निकालते हैं, उससे आपको हाईलाइट करना होता है, तो काफ़ी बार ना आप नॉर्मल Fluorescent Highlighters उसको हाईलाइट करेंगे तो उसकी इंक फैल जाती है, स्मीयर हो जाती है। वो चीज़ आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है, ये काफ़ी हद तक स्मीयर फ्री होते हैं। सेकंड सबसे बड़ा इनका एडवांटेज होता है गाइस इंक ब्लीड।
आपको generally fluorescent and pastel highlighters जो होते हैं वो दूसरे वाले पेज पे दिख जाते हैं लोअर जीएसएम पे, बट यहाँ पे आपको जेल बेस्ड Highlighters में किसी भी टाइप का इंक ब्लीड देखने को मिलता ही नहीं है, क्योंकि ये पेपर के ऊपर ही एक लेयर बना लेते हैं, पेपर के थ्रू सीप इन होते ही नहीं है। तो अगर आप इंक ब्लीड से परेशान है, काफ़ी थिन पेपर है, फॉर एग्जांपल एनसीईआरटी पे अगर आप हाईलाइट करना चाहते हैं ना, काफ़ी थिन पेपर की होती है, तो वहाँ पे जेल बेस्ड Highlighters एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन बन जाते हैं। अब इनका कौन ये होता है कि क्योंकि ये जेल बेस्ड हैं तो कई बार ना ये पेपर पे स्टिकी स्टिकी से फील होते हैं, आपको एक फील आता है कि यहाँ कोई सब्सटेंस लगा हुआ है, एकदम सीमलेस फील नहीं करते पेस्टल या फिर Fluorescent Highlighters जैसे, थोड़ा सा स्टिकीनेस इनके अंदर रहता है। अगला कौन जो मुझे फील हुआ इनको यूज़ करते टाइम वो ये था, जब भी आप इनसे हाईलाइट करते हैं ना तो आपको शार्प लाइन देखने को नहीं मिलती, जैसे हमें चीजल टिप में देखने को मिल जाती है इन Fluorescent and Pastel Highlighters, ये एक बिल्कुल शार्प हाईलाइट होता है, बट यहाँ पे ना आपको थोड़े राउंडेड एजेस मिलते हैं, तो वो काफ़ी लोगों को एडवांटेजेस भी लग सकता है, बट मुझे कई बार ना वो एक कॉन लगता है क्योंकि यूनिफॉर्मिटी उस पर मेंटेन नहीं हो पाती है। अब आते हैं हमारी लास्ट कैटेगरी पे जो मुझे काफ़ी यूनिक लगते हैं, जो होते हैं हमारे Erasable Highlighters. अब जैसा इनका नाम है, इनकी सबसे यूनिक क्वालिटी यही होती है कि आप इनको इरेज कर सकते हैं हाईलाइट करने के बाद भी। यहाँ पे आपने पायलट फ्रिक्शन सीरीज का नाम तो सुना ही होगा, जिसके Erasable रोलर बॉल पेन का वीडियो हमने बनाया था। वहीं पे आपको पायलट की तरफ से फ्रिक्शन सीरीज देखने को मिल जाती है, जहाँ आपको काफ़ी बड़ा लाइनअप है इनका, वहाँ पे आपको Erasable Highlighters काफ़ी सारे देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पे फ्लेयर की तरफ से भी मुझे एक Highlighter का पैक देखने को मिला है जो Erasable है। यहाँ पे मुझे लग्जर की तरफ से भी एक इस टाइप का काफ़ी क्यूट सा Highlighter देखने को मिला, जिसको आप इरेज कर सकते हैं। इनको इरेज करना काफ़ी सिंपल होता है, ये अलग अलग मैकेनिज्म पे काम करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ लग्जर वाले Highlighter की, तो आपको सिंपली इससे हाईलाइट करना होता है इसके एक साइड से, एंड दूसरे एंड पे यहाँ पे एक फ्लूइड दिया हुआ है, तो जैसे आपने जो हाईलाइट कर दिया उसके बाद अगर आप इसको टर्न करके इससे इसको वापस से री हाईलाइट करेंगे ना, तो ऑटोमेटिकली आपका हाईलाइटेड पोर्शन रिमूव हो जाता है। इसी सेम मैकेनिज्म पे हमारा फ्लेयर का Highlighter भी काम करता है। यहाँ पे आपके दो टिप होते हैं, इस साइड से आप हाईलाइट कर सकते हैं and from the other side आप उसको इरेज कर सकते हैं। अब जो अदर कैटेगरी होती है ना, वो होती है फ्रिक्शन Highlighters की। अब यहाँ पे क्या होता है, आप इनसे जब भी हाईलाइट करते हैं तो इनके अंदर जो इंक यूज़ होती है वो हीट सेंसिटिव इंक होती है। तो जब भी आप इनसे हाईलाइट करेंगे, इनके अदर साइड में ना आपको इस टाइप का एक इरेजर दिखेगा, उससे जब भी आप रब करेंगे तो हीट प्रोड्यूस होगी एंड उस हीट के कारण आपका जो इंक होती है वो डिसअपियर हो जाती है। तो अगेन यहाँ पर दो टेक्नोलॉजी आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको इस टाइप से आप कर सकते हैं, एक साइड से इसको लगाइए, दूसरी साइड से ये वाला फेरेंगे तो ऑटोमेटिक चला जाएगा, नहीं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं फ्रिक्शन Highlighters को। इसके पीछे इरेजर है, अब इसको इरेज करिए हल्का हल्का, हीट की मदद से भी वो इरेज हो जाता है। काफ़ी लोग पूछते हैं कि यार नॉर्मल टेम्परेचर भी, भी जो इंडिया में होता है उस पर ये इरेज हो जाएगा, मतलब ऑटोमेटिकली गायब हो जाएगा क्या? तो गाइस ऐसा नहीं होता है, इसको एक अप्रिशिएबल टेम्परेचर चाहिए होता है कि इनको गायब होने के लिए। तो नॉर्मल इवन समर्स में भी आपका जो हाईलाइटेड पोर्शन है वो कहीं नहीं जाने वाला है, आप बिना चिंता के इनको यूज़ कर सकते हैं।
अब अगर इनको मैं कंपेयर करूं बाकी कैटेगरी ऑफ Highlighter से तो इनका कोई कंपैरिजन ही नहीं है। क्यों? क्योंकि इनकी जो क्वालिटी है ना इरेज होने वाली, वो कोई ऑफर ही नहीं करता। तो अगर आपको ये क्वालिटी चाहिए तो बाकी सारे फैक्टर्स छोड़ के आप इनके साथ जा सकते हैं। बात करूँ इंक ब्लीड की भी, तो ये काफ़ी कम ब्लीड होते हैं, ये मैंने ऑब्जर्व किया है। एंड साथ ही साथ इनके जो कलर होते हैं ना, अक्सर पेस्टल कलर्स में आपको देखने को ज़्यादा मिल जाते हैं। फ्लोरोसेंट भी आपको मिल जाएंगे, बट पेस्टल कलर्स मुझे यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिले थे। बात करूँ अगर इनकी प्राइसिंग की तो यहाँ पे काफ़ी वेरी करता है। फ्रिक्शन के Highlighters जो होते हैं वो आपको जैसे यहाँ आप देख सकते हैं, ये मुझे पड़ा था four rupees five hundred, five hundred में मुझे यहाँ पे सिक्स Highlighters मिले थे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्लेयर का Highlighter, तो फ्लेयर का यहाँ पे मुझे मिल गए थे five highlighters, five erasable highlighters for just rupees one twenty five. तो प्राइस काफ़ी वेरी करता है, डिस्क्रिप्शन में मैं इनके लिंक डाल दूंगा। तो गाइस ये था हमारा एक डिटेल रिव्यू अबाउट Highlighter, जहाँ पे हमने कोशिश की आपको सारे Highlighters के बारे में बहुत सारा कुछ नॉलेज दे पाएँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो एंड आप इसी टाइप का नॉलेज और लेना चाहते हो तो Student Yard को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसे हाई क्वालिटी वीडियोस हम आपके लिए लाते रहते हैं। साथ ही साथ आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में लिख के बताएं कि आपको कौन सी कैटेगरी ऑफ Highlighter सबसे ज़्यादा पसंद आई एंड आप मैंने जो स्टार्टिंग में आपको चार निब्स बताए थे ना डिफरेंट टाइप में, उसमें आप कौन सा वाला लेना पसंद करेंगे। मैं मिलने वाला हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप देख सकते हैं हमारा ये ऊपर वाला वीडियो जहां पे आपको समझ में आएगा कि ball, gel and roller ball pens में क्या डिफरेंसेस होते हैं। नीचे वाले वीडियो में आपको देखने को मिलेगा ट्वेल्व स्टेशनरी एसेंशियल्स जो एक स्टूडेंट्स को ज़रूर रखने चाहिए। तो मैं मिलूंगा आपको इन द नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए take care guys, bye bye.